बात, उत्पाद उत्पादक भाव नहीं है। तो एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य में कार्य कारण भाव सिद्ध ना होने पर अजीव के जीव का कर्मत्व सिद्ध नहीं होता, और उसके अजीव के जीव का कर्मत्व सिद्ध ना होने पर कर्ता कर्म की अन्य निरपेक्षतया, अर्थात अन्य द्रव्य से निरपेक्षतया और स्वद्रव्य में ही सिद्धि होने से जीव के अजीव का कर्तृत्व सिद्ध नहीं होता, इसलिए जीव अकर्ता सिद्ध होता है। यहाँ कह रहे हैं चूंकि कार्य कारण नहीं है, उत्पाद उत्पादक नहीं है, तो फिर जीव का अजीव कर्मों में कर्ता कर्म कैसे सिद्ध होगा? क्योंकि एक द्रव्य दूसरे द्रव्य को जब उत्पन्न कराने वाला नहीं है, एक द्रव्य दूसरे द्रव्य से उत्पन्न होने वाला नहीं है, तो जीव कर्मों को नहीं करता। आप लोग जब गुणस्थान पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था, यहाँ जीव के परिणाम निमित्त होते हैं। देखो, निमित्त नैमित्तिक संबंध तो घटित होता है और निमित्त नैमित्तिक संबंध स्वीकार्य है, लेकिन कर्ता कर्म संबंध स्वीकार नहीं है। यहाँ किसकी बात चल रही है? कर्ता कर्म की बात चल रही है। अब देखो, हमें ये प्रकरण को समझना चाहिए। अब आप कहेंगे तो जीव कर्मों को नहीं कर, जीव कर्मों को नहीं बांधता क्या? तो ये करणानुयोग में नहीं, गलत लिखा है। करणानुयोग में, करणानुयोग में गलत लिखा है भाई। करणानुयोग की विवक्षा अलग है। कि कौन सी क्या, क्या, क्या विवक्षा है? करणानुयोग में निमित्त नैमित्तिक संबंध की अपेक्षा से कहा गया है, यहाँ कर्ता कर्म भाव को बताया जा रहा है। जहाँ जहाँ जो जो अपक्ष, अपेक्षा हो वहाँ में वो वो अपेक्षा समझना चाहिए। जहाँ जहाँ जे जे योग्य छे तहाँ समझनो ते। यहाँ पर कर्ता कर्म की बात कही जा रही है। जीव पुद्गल का कर्ता नहीं है, पुद्गल जीव का कर्ता नहीं है, ऐसी बात की जा रही है। आपको पता है इसको प्रैक्टिकल जीवन पे अपन बहुत जी सकते हैं। कैसे जी सकते हैं? देखिए, कई बार अपन ये कहते हैं, भाई साहब क्या बताऊं, दो तीन दिन से बड़ा अपसेट चल रहा हूँ। क्यों, क्या हुआ? अरे ये ये लोग बहुत ऐसा कह देते हैं, क्लास वाले ऐसा कह रहे हैं, वो लोग ऐसा कह रहे हैं, कभी ये ऐसा कह देते हैं, कभी वो डांट देते हैं, तो बड़ा दुखी हो गया। Krambadha Paryay समझने वाला दूसरों के कारण दुखी हो जाता है। लगता है आपने अभी Krambadha Paryay समझी नहीं। ये सच्ची बात है। अगर हम कदम कदम पे ऐसे दुखी हो रहे हैं दूसरों के कारण, तो मेरे हिसाब से आपने Krambadha Paryay नहीं समझी। जहां एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य में कार्य कारण नहीं हो रहा है, उत्पाद उत्पादक नहीं हो रहा है, तो मेरा सुख दुख आपके अधीन हो। देखो मैं सम, देखो इसको समझाता हूँ। किसी ने हमसे दो शब्द प्यार के बोल दिए तो हम क्या हो गए? हम खुशी हो गए। हाँ, किसी ने दो शब्द हमारी प्रशंसा के बोल दिए तो हम क्या हो गए? हम खुश हो गए। हमारा सुखी होना इतना पराधीन है। नहीं आया आपको समझ में क्या बोला? इतना पराधीन। अगर मुझे सुखी होना हो तो मैं सन्मति की आरती उतारूंगा, उसकी प्रशंसा करूंगा, फिर सन्मति मेरी प्रशंसा करेगा, है ना। तो हम एक दूसरे, वो गधे वाली कहानी, अहो रूपम अहो ध्वनि, मैं उसकी प्रशंसा करूंगा, वह मेरी प्रशंसा करेगा, वो मेरे से सुखी हो जाएगा और मैं उससे सुखी हो जाऊंगा, दैट्स ऑल, हम लोग हैप्पी हो जाएंगे। तो ये, ये इतना सुखी होना इतना पराधीन है। अब देखो, ये तो मैंने सुख के बारे में लिया, ऐसे दुख के बारे में लो। इसी ने मान लो सन्मति ने मेरे से दो शब्द बुरे बोल दिए, ठीक है, दो शब्द खराब बोल दिए, और अब मैं क्या हो गया, अरे यार मे, मे, मैं मेरे से ऐसा बोल दिया, बताओ ऐसा कर दिया, ऐसा तो नहीं करना चाहिए था, ये तो नहीं होना चाहिए था, ऐसा क्यों हो गया। तो मेरा सुखी दुखी होना इतना पराधीन है, अ, मतलब किसी ने दो शब्द प्रशंसा के कह दिए तो मैं फूल के गुप्पा, और किसी ने दो शब्द निंदा के बोल दिए तो मैं दुखी हो गया, किसी ने हमें डांट दिया तो हम दुखी हो गए, किसी ने हमारे को कुछ कह दिया तो हम दुखी हो गए। अरे भाई, जहां एक द्रव्य का दूसरे सब द्रव्य, देखो आपको एक शब्द बता दूं एक एंड में, मैं प्रवचन होता तो बहुत डिटेल कर देता, लेकिन अभी नहीं कर रहा, एक लाइन बोल देता हूं बस। इस विश्व का, इस विश्व का कोई भी दूसरा द्रव्य मुझे दुखी नहीं कर सकता जब तक मैं दुखी नहीं होना चाहता। एक्सेप्शन मतलब कंडीशन अप्लाई मैं कहूं, क्या कहा था मैंने, इस पूरी दुनिया के आ जाना सब लोग मिलकर, आप लोग भी ऐसे खुले आलम चैलेंज कर सकते हो, इस पूरी दुनिया का कोई वो व्यक्ति आज तक पैदा नहीं हुआ जो मुझे दुखी नहीं कर सकता। कब? जब तक मैं खुद दुखी नहीं होना चाहूं। जब तक मैं खुद दुखी नहीं होना चाहूं ना, तब तक मुझे कोई दुखी नहीं कर सकता। ऐसे ही इस विश्व का कोई भी द्रव्य मुझे सुखी उत-, कराने में समर्थ नहीं है। कब तक? जब तक मैं सुखी नहीं होना चाहूं। अरे जब तक व्यक्ति स्वयं ही सुखी नहीं होना चाहता तो उसको विश्व का कोई भी द्रव्य सुखी नहीं कर सकता। इंद्रिय के भोग भी सुखी नहीं कर सकते, अतीन्द्रिय सुख की तो बात ही क्या करें। तो ए-, ये समझना चाहिए हमें। जब देखो एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य के साथ कार्य कारण भाव घटा रहे हैं, कर्मों के साथ घटा रहे हैं, शरीर के साथ घटा रहे हैं, तो आप सब तो मेरे से प्रत्यक्ष जुदा हो। नहीं आया समझ में? जब श-, मैं शरीर का कार्य नहीं हूं, शरीर मेरा कार्य नहीं है, मैं शरीर का कारण नहीं हूं, शरीर मेरा कारण नहीं है, तो शरीर से भिन्न रखने वाले आप लोग, शरीर के साथ तो मेरा एक क्षेत्र का संबंध है और आपके साथ तो मेरा एक क्षेत्र का संबंध भी नहीं है। विचार तो करो, जहां शरीर के साथ भेद विज्ञान बता रहे हैं, शरीर मुझे सुखी दुखी नहीं कर सकता ऐसा बता रहे हैं, वहां अन्य द्रव्य मुझे सुखी दुखी कर सकते होंगे। तो यही समझने योग्य है। इसीलिए जीव का अजीव के साथ कर्मत्व सिद्ध नहीं होता। मैं आपको दो इस, इसके बस दो बिंदु आपको समझने योग्य हैं। क्यों सिद्ध नहीं होता? क्योंकि एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य में कार्य कारण भाव नहीं है और एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य में उत्पाद्य उत्पादक संबंध नहीं है। ये दो चीजें आपको इसमें इससे समझनी चाहिए। देखिए अब फिर भी अपन भावार्थ को देख लेते हैं। देखिए भावार्थ, सर्व द्रव्यों के परिणमन भिन्न भिन्न हैं। सभी द्रव्यों के, सभी द्रव्य अपने अपने परिणामों के कर्ता हैं। अपने अपने परिणामों के मतलब अपनी अपनी पर्यायों के, मतलब अपनी अपनी पर्यायों के वे कर्ता हैं। वे उन परिणामों के कर्ता हैं, वे परिणाम उनके कर्म हैं। ये कर्ता कर्म घटा रहे हैं एक ही द्रव्य में अपना, मतलब द्रव्य अपनी पर्यायों का कर्ता है और पर्याय उसका कर्म है। तो एक ही द्रव्य में तो घटित होगा, लेकिन एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता नहीं है और दूसरे द्रव्य की पर्याय उसकी कर्म नहीं है। देखो, वे उन परिणामों के कर्ता हैं, वे परिणाम उनके कर्म हैं। निश्चय से किसी का किसी के साथ कर्ता कर्म संबंध नहीं है। किसी का किसी के साथ को अपन चेंज भी कर सकते हैं। निश्चय से एक द्रव्य का दूसरे द्रव्य के साथ कर्ता कर्म संबंध नहीं है। निश्चय से किसी का भी किसी के साथ कर्ता कर्म संबंध नहीं है। इसलिए जीव अपने ही परिणामों का कर्ता है। जीव क्या है? देखो, इसको अपन ऐसे भी कर सकते हैं, इसलिए जीव तो है द्रव्य और परिणाम अर्थात पर्याय, तो अपन ये भी कह सकते हैं इसलिए द्रव्य अपनी ही पर्यायों का करता है, अपनी पर्याय का करता है और पर्याय उसके कर्म हैं, लेकिन दूसरे के द्रव्य के साथ कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकते आप। इसलिए जीव अपने, अपनी ही परिणामों का करता है और अपने परिणाम कर्म हैं। इसी प्रकार अजीव अपने परिणामों का ही करता है और अपने परिणाम कर्म है। इसी प्रकार जीव दूसरे के परिणामों का अकर्ता है। ये सिद्ध हो गया। ठीक है, देखिए आगे बढ़ते हैं अपन।
बात अलग अलग बातें क्या कार्य कारण में क्या।
हम्म, अलग अलग अपेक्षा से समझने की बात है। उत्पन्न करने, यहाँ उत्पन्न करने वाला, उत्पन्न होने वाला, इसमें कर्ता कर्म की ध्वनि आती है। और कार्य कारण अर्थात ये इसका कारण है, वो उसका कर्म है। वास्तव में तो देखा जाए बताना तो एक ही बात है, वह है क्या कि जीव अपने का करता है, दूसरे का कर्म नहीं है। उसी के लिए अलग अलग हेतुओं के माध्यम से अलग अलग, क्योंकि न्याय की ये सारी चीज़ें होती हैं, तो उनके अलग अलग माध्यम से एक ही चीज़ बता रहे हैं कि कर्ता कर्म संबंध नहीं है, एक बात को बताना है इस पर। अब देखो, अब बहुत सिंपल विषय आ जाएगा, क्योंकि चूंकि ये मूल टीका का अंश था इसलिए थोड़े से शब्द ऐसे थे जिनसे अपन अपरिचित थे। इस पर कोई कहे ना सही पर के परिणमन का करता। देखो, इससे एक बात तो ये तो सिद्ध हो गई कि मुझे दूसरे का काम नहीं करना है, मुझे आपका काम नहीं करना है, आपको मेरा काम नहीं करना है, सभी को अपना अपना काम करना है। आपको पता है दादा एक उदाहरण देते हैं, अभी अपने बहुत धूम से स्वच्छ भारत अभियान का मिशन चल रहा है, ठीक है। दादा उदाहरण देते हैं विनोबा भावे का कि हमारी ये हमारी ये फॉरेन कंट्रीज कैसे साफ रहती हैं। ये सभी लोग क्या करते हैं, अपने घर के आगे की, अपने घर के आगे की सड़क को, अपने घर के आगे की ज़मीन को सभी लोग साफ करते हैं। तो सभी लोग साफ करते हैं, सभी लोग स्वच्छ रखते हैं। क्या करते हैं, सिर्फ अपने अपने घर की ज़मीन को। देखो, सिर्फ अपने अपने घर की आगे की भूमि को साफ रखते हैं तो पूरा शहर अपने आप स्वच्छ हो जाता है। लेकिन आपको पता है हम स्वच्छ क्यों नहीं हो पा रहे? क्योंकि हम पूरी गली को साफ करना चाहते हैं और चाहते हैं उस गली को साफ करने वाला कोई और व्यक्ति हो। हाँ, मतलब सभी अपना अपना काम करें तो काम हो सकता है कि नहीं हो सकता है। जैसे आपको पता है कोई भी एक ग्रुप ग्रुप कार्य करें अपन, पांच लोगों का ग्रुप मिलके कोई भी एक काम करे, ठीक है, ग्रुप वर्क करे, कब सक्सेसफुल हो सकता है? जब ग्रुप के सारे मेंबर्स अपना अपना काम करें। जब ग्रुप के सारे मेंबर्स एक दूसरे काम में दखलंदाजी करने लग जाते हैं, वहीं सारी बातें चौपट हो जाती हैं। यही चौपट किसी भी काम का, जब सारे मेंबर्स अपना अपना काम करते हैं तभी कोई व्यवस्था सुचारू रूप से चलती है। जब कोई भी मेंबर दूसरे का काम करने लग जाता है, दूसरे काम में हस्तक्षेप, इंटरफेयर करने लग जाता है, दूसरे को सलाह देने लग जाता है, तभी समझ लो कि कबाड़ा हो जाता है। तो देखो यहाँ तो एक बात तो ये निश्चित हो गई कि मुझे दूसरों का काम नहीं करना, मुझे आपका काम नहीं करना, आपको मेरा काम नहीं करना, that's all. तो इसका मतलब हम निर्भर हो गए, मैं टेंशन फ्री हो गया। आपको समझ में ही नहीं आया कि मेरी आधी टेंशन तो ऐसी निकल गई, मैं मुझे आपका कोई काम नहीं करना, that's all. तो अभी तक जो बोझा था ना मुझे आपके कामों का करने का, कि मुझे ये करना है, मुझे दूसरे का ये करना है, दूसरे का ऐसा करना है, ये करना है, वो करना है, मेरी आधी टेंशन फ्री है। ये टेंशन फ्री होने का, JAIN दर्शन टेंशन फ्री और सुखी रहने का उपाय है। तो मैं तो फ्री हो गया आधा कि मुझे दूसरे का तो कुछ नहीं करना। लेकिन अब अज्ञानी को ये लग रहा है कोई बात नहीं, दूसरे का तो नहीं करना, अपना तो करना ही पड़ेगा ना। अभी तो आपने बनाया द्रव्य अपनी पर्यायों का करता है, तो द्रव्य अपनी पर्यायों का करता है, तो ना सही मुझे आप लोगों का करना, लेकिन मुझे अपना तो करना ही पड़ेगा ना, अपनी हेल्थ तो मेंटेन करनी पड़ेगी ना, अपने अपनी बॉडी को तो थोड़ा देखना ही पड़ेगा ना, अपनी पर्यायों को तो थोड़ा संभालना पड़ेगा ना। देखो इस पर कोई कहे ना सही पर के परिणमन का करता, पर अपने परिणमन का करता हरता तो मैं हूं ही। वो आपको याद है हम कैसे अपना कर्तृत्व संभाल के रखना चाहते, कर्तापन संभाल के रखना चाहते हैं। वो दादा उदाहरण देते हैं हॉल बनने का, है ना, धर्म के दस लक्षण में उत्तम मार्दव के प्रसंग पर कि साहब ये हॉल कैसा लग रहा है बताओ। हॉल हमने बनाया बड़ी मेहनत से, अभी हमारा ऑफिस भी बन रहा है, कै, कैसा कैसा लग रहा है ऑफिस, है ना। जब कहे भाई तू तू द्र, दूसरे द्रव्य का करता नहीं है, उत्पाद उत्पादक भाव घटित नहीं हो रहा, कार्य कारण भाव घटित नहीं, अरे ठीक है ठीक है ठीक है ना सही मैंने किया, लेकिन बताओ तो कैसा है, अच्छा है ना, हाँ बस बहुत तसल्ली मिली। तो मतलब हम कैसे अपने कर्तृत्व को संभाल के रखना चाहते हैं, कर्तेपन, कर्तापन को। अब यहाँ कर्तापन का दूसरा जन्म हो गया। अभी तक कौन से कर्तापन को छुड़ाया था? पर कर्तृत्व को, दूसरे के कर्तापन को। अब यहाँ व्यक्ति ये समझ लगा मुझे अपना तो करना ही पड़ेगा साहब, अपनी पर्यायों का तो कर्ता धर्ता मैं हूं ही। तो देखो उससे कहते हैं कि अवश्य हो तुम अपनी पर्यायों के कर्ता अवश्य हो। देखो मैं आपको पहले समझा देता हूं, मैं एक द्रव्य हूं, मैं एक जीव द्रव्य हूं, सभी द्रव्य हैं।
सभी द्रव्य की कितनी पर्याय होती हैं? फिर से मैं वही वही बात पूछ रहा हूँ, कितनी पर्याय होती हैं सभी द्रव्यों की? जितने तीन काल के समय होते हैं। तो ये एक द्रव्य है, इसके तीन काल के ये समय हैं, तो एक एक समय पे एक एक पर्याय खचित है, ठीक है। वो पर्याय कहाँ होगी? इस द्रव्य में होगी। उस पर्याय का कर्ता कौन होगा? ये जीव द्रव्य होगा। यहां तो ये समझाया गया था। अब इसको क्या लग रहा है कि मैं अपनी पर्यायों का करता हूं, तो ठीक है, मैं अपनी पर्यायों को जैसे चाहे परिणमन कराऊं, मैं अपना जैसे चाहे जो करूं। हम अपनी पर्याय का कर्ता हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम पर्यायों के फेरफार के कर्ता हैं। देखो देखो देखो, फिर से फिर से, कर्तापन का हमें ऐसे क्यों लगता है? तो फिर साहब ऐसे कर्तापन का क्या मतलब कि कुछ कर ही नहीं सकते। अरे कर ही नहीं सकते, आप करने का मतलब ये क्यों मानते हो कि इसको उठा के यहाँ रखो, उसको उठा के वहां करो, ऐसा करो वैसा करो, इधर कर दो, जो पर्याय बाद में आनी थी उसको पहले ला दो, जो पहले आनी है उसको बाद में कर दो, तब तो कर्तापन को समझ में आया। आप तो ये कह रहे हो कि जो पर्यायों का क्रम चल रहा है उसमें तुम कुछ नहीं कर सकते, तो ये काय का कर्तापन? भाई साहब आप कर्तापन का मतलब ऐसा क्यों मानते हैं कि फेरफार करने का नाम ही कर्तापन है? कर्तापन का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है। देखिए उससे कहते हैं कि अवश्य हो, क्योंकि प्रत्येक द्रव्य अपनी परिणति का कर्ता भोक्ता तो है ही, पर इसका आशय यह नहीं है कि सर्वज्ञ के ज्ञान में आपको जो आपका जो भावी परिणमन झलका है आप उसमें कुछ फेरफार कर सकते हैं। यह स्वकर्तृत्व का मतलब ऐसा नहीं समझिए आप। पर का तो अकर्तृत्व है और स्व का कर्तृत्व है। तो स्वकर्तृत्व का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी पर्यायों के फेरफार के कर्ता हैं, ठीक है। आगे, यदि फेरफार नहीं कर सकते, अब अज्ञानी को ये प्रश्न खड़ा हो रहा है, यदि फेरफार नहीं कर सकते तो फिर मैं अपनी परिणति का कर्ता ही क्या रहा, तो क्या मतलब रखा, क्या दम है फिर इस चीज में? इस प्रकार की शंका भी जगत को होती है, क्योंकि जिसने फेरफार करने को ही करना मान रखा है वह इससे आगे सोच भी क्या सकता है। उसकी नैरो माइंडेड व्यक्ति है, उसकी सोच ही संकीर्ण है। क्या फेरफार करने के बिना कोई करना होता ही नहीं है? क्या जैसा होना नहीं, क्या जैसा होना नहीं है वैसा करना ही करना है? जैसा होना हो वैसा करना करना नहीं है क्या? ये समझ में आया आपको? आगे अब देखो तीन शब्द आ रहे हैं, स्वकर्तृत्व, सहज कर्तृत्व और अकर्तृत्व। तीनों को पहले समझ लीजिए। स्वकर्तृत्व, सहज कर्तृत्व, अकर्तृत्व का मतलब क्या है? स्वकर्तृत्व, स्वकर्तृत्व ये कहता है कि एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता नहीं है, दूसरे द्रव्य की पर्यायों का कर्ता नहीं है, अर्थात वह अपनी ही पर्यायों का कर्ता है। तो ये तो हुआ स्वकर्तृत्व। स्व मतलब अपना और कर्तृत्व मतलब कर्तापना, कि द्रव्य अपनी पर्यायों का कर्ता है, ये क्या हुआ? स्वकर्तृत्व। दूसरा क्या है शब्द है? सहज कर्तृत्व। सहज कर्तृत्व का मतलब यह है कि द्रव्य अपनी पर्याय का तो कर्ता है, लेकिन अपनी पर्याय के फेरफार का कर्ता नहीं है। और फेरफार का कर्ता नहीं है, इसका मतलब क्या है? सहज कर्तृत्व का मतलब यह है कि सहज रूप से, अपने आप रूप से जो पर्याय का क्रम है, उस पर्याय के क्रम में जो जो पर्याय होती रहेगी, उत्पन्न होती रहेगी, नष्ट होती रहेगी, उत्पन्न होती रहेगी, नष्ट होती रहेगी, इस प्रकार के तुम सहज करता हो, फेरफार वाले करता नहीं हो, है ना। उन पर्यायों का क्रम भी अपने आप आ रहा है, ये मतलब है सहज कर्तृत्व का। फिर तीसरा है अकर्तृत्व, तुम अकर्ता हो। किसके अकर्ता हो? तुम अन्य द्रव्यों के अकर्ता हो। तीनों बातें आ गई, अन्य द्रव्यों के अकर्ता हो, अन्य द्रव्यों की पर्यायों के अकर्ता हो, अर्थात स्व के ही करता हो और स्व की पर्यायों के करता हो। तो ये हो गया अकर्तृत्व। देखो फिर से शब्दों में मत उलझना, पर के साथ है अकर्तृत्व, स्व के साथ है स्वकर्तृत्व, और वह स्वकर्तृत्व भी कैसा है? सहज कर्तृत्व। तीन बात फिर से फिर से रिपीट करता हूं। पर के साथ तो कैसा है? अकर्तृत्व। तुम पर के तो किसी भी अपेक्षा से करता नहीं हो, छोड़ो। तो पर का तो है अकर्तृत्व, स्व का तो है स्वकर्तृत्व, और स्वकर्तृत्व भी कैसा है? सहज कर्तृत्व। तीन बातें समझ में आई। फिर अब मैं इसको समझा के बोल देता हूं। मैं परद्रव्यों का नहीं कर सकता, मैं परद्रव्यों की पर्यायों का नहीं कर सकता, मैं अपनी पर्यायों का कर सकता हूं, लेकिन मेरी जो पर्याय हो रही हैं वे भी अपने आप और सहज रीति से जो क्रम में हो रही हैं वे ही हो रही हैं और उन्हीं का मैं करता हूं। तीन चीजें समझ में आ गई। अब पढ़ते हैं। स्वकर्तृत्व कहो, सहज कर्तृत्व कहो और अकर्तृत्व कहो, सबका एक ही अर्थ है। JAIN दर्शन अकर्तावादी दर्शन है, इसका भाव ही यही है। आपको पता है एग्जाम में ये प्रश्न आ सकता है कि JAIN दर्शन अकर्तावादी दर्शन है, इसको सिद्ध कीजिए, इसको समझाइए। तो आपको ये सारे बिंदु लिखने चाहिए, सारे तर्क और हेतु ये लिखने चाहिए। JAIN दर्शन अकर्तावादी दर्शन है, इसका भाव ही यही है कि सहज सहज कर्तावादी या स्वकर्तावादी है, परकर्तावादी या फेरफार कर्तावादी नहीं। सहज होना और करना एक ही बात है। भविष्य में हमारा जो होना है वही होगा, अर्थात हम पुरुषार्थ पूर्वक वही करेंगे। इसमें पुरुषार्थ की कहीं कोई उपेक्षा नहीं है, कहीं कोई पराधीनता नहीं है, सर्वत्र स्वाधीनता का साम्राज्य है। इसमें सभी कुछ है, स्वभाव है, पुरुषार्थ है, भवितव्य है, कालब्धि है और निमित्त भी है। पांचों ही समवाय उपस्थित हैं। आत्मा अपने परिणामों का कर्ता है या नहीं, इस संदर्भ में स्वामी जी का स्पष्टीकरण इस प्रकार है। अब गुरुदेव का स्पष्टीकरण आ रहा है, देखिए प्रश्न। पर्याय क्रमबद्ध हैं, आत्मा की पर्यायें भी क्रमबद्ध, जो होने योग्य हैं वही होती हैं, इसलिए आत्मा उनका अकर्ता है। यह बात ठीक है?
ये आपको प्रश्न समझ में आया? देखो पर्यायों का क्रम है, बराबर सही बात है, और आत्मा तो उनका अकर्ता है, क्योंकि जो होती रहती है वे पर्याय अपने आप हो जाती हैं, हो जाती हैं, चली जाती हैं, क्योंकि पर्यायों का क्रम है और आत्मा उनका अकर्ता है। देखो उत्तर तो नहीं की अपेक्षा दिया जा रहा है, लेकिन सचमुच बताऊं जिनवाणी में एक अपेक्षा ये भी है जहां ये बात समझाई जाती है कि द्रव्य तो अपनी पर्यायों का भी कर्ता नहीं है। जिनवाणी की एक अपेक्षा ये भी है कि JAIN दर्शन का अकर्तावाद है, लेकिन यहाँ ये अपेक्षा गौण है। यहाँ ये बात नहीं कही जाएगी कि द्रव्य अपनी पर्यायों का कर्ता नहीं है, यहाँ तो यही बात कही जाएगी कि द्रव्य अपनी पर्यायों का कर्ता है। ठीक है, वो जो बात कही जाती है वो भेद विज्ञान की दृष्टि से कहा जाती है, दृष्टि के विषय की अपेक्षा से कहा जाती है। यहाँ वो अपेक्षा गौण है। यहाँ वो अपेक्षा कौन सी अपेक्षा कि द्रव्य तो अपनी पर्यायों का भी कर्ता नहीं है। देखो अपनी पर्याय भी नहीं, वो पर्याय अपने आप होती रहती हैं। जैसे साहब सम्यक दर्शन करो, कैसी बातें करते हो, सम्यक दर्शन करो, इतनी सी बात नहीं पता कि वो मिथ्या दर्शन की पर्याय जब पर्यायों के क्रम से चली जाएंगी और सम्यक दर्शन की पर्याय जब पर्यायों के क्रम से उत्पन्न हो जाएगी, तो जब उत्पन्न होना होगा तो हो जाएगी, मिथ्यात्व का जब नाश होना होगा तब नाश हो जाएगा, है ना। पर्यायों का क्रम है और द्रव्य तो उनका अकर्ता है, मैं तो कुछ नहीं कर सकता साहब। हमने किसी से कहा आप ये कैसे खोटे पा, पाप जैसे तुम्हारे विचार हो रहे हैं, दूसरों को सता रहे हो, अपने से बड़ों को सता रहे हो, दूसरों को, इससे बहुत तीव्र कर्म बंद होता है। अरे साहब कैसी बातें कर रहे हो, पर्यायों के क्रम में पाप उत्पन्न हो रहा है, उन पर्यायों के क्रम में वो नष्ट हो जाता है, अकर्ता है जीव तो अकर्ता है साहब, आपको इतनी बात नहीं पता। द्रव्य अपनी पर्यायों का अकर्ता है, यहाँ ये अपेक्षा गौण है। तुम्हें द्रव्य अपनी पर्यायों का अकर्ता ये बात समझ में नहीं आई। अगर तुम्हें ये बात समझ में आती तो तुम्हारी दृष्टि स्वभाव के सन्मुख हुए बिना नहीं रहती। देखो आगे बहुत मार्मिक बात है, ये गुरुदेव का प्रसंग, इसको देखते हैं। नहीं, आत्मा अपनी पर्याय का अकर्ता है, यह बात ठीक नहीं है। आत्मा अपनी पर्याय का करता है मतलब आत्मा अपनी पर्याय को करता ही नहीं है, उसका रिस्पॉन्सिबल ही नहीं है। देखो आप अपन उसमें पढ़ते हैं, मैं ज्ञानानंद हूँ स्वभावी में, मैं ही मेरा कर्ता धर्ता। अपन ये पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं कि मैं मेरा ही कर्ता धर्ता हूँ। ये बात यही है कि मैं अपनी ही पर्यायों का कर्ता धर्ता हूँ। इसका बेनिफिट पता है क्या है? इसका बेनिफिट ये है कि अगर मेरी पर्याय में राग द्वेष उत्पन्न हो रहा है, मेरी पर्याय और मेरी परिणति मैली हो रही है, तो उसका कर्ता कौन हूँ? मैं। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? मेरी। अगर मेरे में जो राग द्वेष हो रहा है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लेता हूं तो, तो मैं उसका अभाव कर भी पाऊंगा, उसको नाश करने का उद्यम भी करूंगा। लेकिन अगर मैं ये कहूं स्वच्छंद होने के लिए, अरे मेरे में जो राग उत्पन्न हो रहा है मैं उसका कर्ता नहीं हूं, द्रव्य अपनी पर्याय का कर्ता नहीं है। मैंने कहा कि तुम्हारे ये पाप परिणाम हो रहे हैं, इनका कौन, अरे साहब पाप परिणाम तो पर्यायों का क्रम है, क्रमबद्ध है, सहज रीति से उत्पन्न हो रहा है, मैं उसका तो अकर्ता हूं। मैं तो ये, मेरे जो अभी पाप भाव हो रहा है ना, मेरे जो राग भाव हो रहा है ना, मैं तो इसका अकर्ता हूं।
है ना। तो मैं तो इसका अकर्ता हूँ, मैंने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैंने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली तो अब बताओ मेरी जो पर्याय में अभी जो राग हो रहा है उसका नाश कैसे होगा, उसका अभाव कौन करेगा, कैसे होगा उसका अभाव? अगर मैं अपने वर्तमान की, देखो जैसे मैं आपको कहूँ, जैसे मान लीजिए कि हमारे कम नंबर आए कई, मैं तो आप लोगों के, आप लोगों के जैसे उदाहरण देता हूँ, जैसे मान लीजिए मेरे कम नंबर आए और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर मैं लूँ कि नहीं मेरी ही कम पढ़ाई की वजह से इस बार मेरे कम नंबर आए, तो मैं बताऊँ नेक्स्ट टाइम सुधर सकता हूँ कि नहीं सुधर सकता हूँ? नेक्स्ट टाइम मेरे अच्छे नंबर आ सकते हैं कि नहीं आ सकते हैं? आ सकते हैं। अगर अब मैं कहूँ, आपने मेरे से कहा कि क्यों कम नंबर क्यों आए, वैसे तो आप लोग नहीं कहेंगे, लेकिन आपके कम नंबर क्यों आए, है ना, और मैं कहूँ अरे यार मैं क्या बताऊँ वो टीचर ही ख़राब था, मैं क्या करता उसमें, अरे यार मैं क्या बताऊँ उस वक्त मेरा पेन ख़राब था यार, मैंने गलत पेन ले लिया था, अरे यार वो मैं क्या बताऊँ वो हमारे सामने वो एग्जामिनर था वो बहुत ख़राब था, कॉपी बहुत ख़राब थी, है ना, उसमें लिख नहीं पा रहा था, ये नहीं हो पा रहा था, पेन ख़राब था, ये ख़राब था, पेपर बहुत टफ था। बताओ ये इन स-, अगर मैं अपनी गलतियों को दूसरे के ऊपर टालता हूँ तो मैं कभी भी अच्छा स्कोर नहीं कर पाऊँगा, और अगर मैं उसी गलती को अपनी गलती मानूँ कि नहीं मेरी ही गलती थी तो मैं आगे सुधर सकता हूँ। ऐसे ही यहाँ कहा जा रहा है कि पर्याय में अगर जो राग विद्यमान है, पाप विद्यमान है, कषाय विद्यमान है, अगर द्रव्य उसकी अपना करता है तो अगर उसको रिस्पॉन्सिबल मानेगा तो उसको नाश भी करेगा। देखो जिनवाणी में दो तरीके से ये कथन आते हैं, आपको पता है व्यवहार नय, आप लोग जैसे अगले साल पढ़ोगे इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। व्यवहार नय तो ये कहता ही है कि राग जो है वो तू उसका करता है, लेकिन निश्चय नहीं भी कहता है, अशुद्ध निश्चय नहीं भी कहता है कि तेरे में जो राग हो रहा है ना, ये जो मिथ्यात्व हो रहा है उसका तू करता है। ये निश्चय नहीं भी कहता है। क्यों कहता है? ताकि तू उसको अपना कर्ता मान, जब तू उसको कर्ता मानेगा तभी तो उसको दूर करने का उपाय करेगा। अभी तो तू अपना पल्ला झाड़ लेता है ऐसे करके, मैंने तो किया ही नहीं, मैं तो उसका करता नहीं हूँ, मैं तो अकर्ता हूँ, तो ये संभव नहीं है। देखो यह बात ठीक नहीं है। आत्मा अपनी जिन जिन क्रमबद्ध पर्यायों से रूप परिण-, से परिणमित होता है उनका कर्ता वह स्वयं ही है। परंतु यहाँ इतना विशेष समझने योग्य है कि आत्मा का ज्ञायक स्वभाव है, ऐसी जिसकी दृष्टि हुई है अथवा क्रमबद्ध पर्याय का निर्णय हुआ है, यही आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया। आत्मा का ज्ञायक स्वभाव है ऐसी जिसकी दृष्टि हुई है अथवा Krambadha Paryay का निर्णय हुआ है। इसका मतलब Krambadha Paryay का निर्णय हो जाने के बाद क्या होता है? आत्मा का ज्ञायक स्वभाव पता चल जाता है। ज्ञायक स्वभाव पता चल जाता है मतलब आत्मा के ज्ञायक स्वभाव के ऊपर दृष्टि आ जाती है। Krambadha Paryay का मतलब है स्वभाव सन्मुख होना, और स्वभाव सन्मुख होने का मतलब है Krambadha Paryay का श्रद्धान होना। आपको Krambadha Paryay समझ में आ गई, मैं आप लोगों से भी बोलता हूँ, आप लोगों को Krambadha Paryay समझ में आई, आप लोगों को Krambadha Paryay का श्रद्धान है, ये बात कैसे पता चलता है?
Krambadha Paryay का श्रद्धान उसे समझ में आएगा, उसे समझ आएगा या उसको श्रद्धान माना जाएगा जिसकी दृष्टि स्वभाव सन्मुख होगी। क्योंकि देखिए, दृष्टि का स्वभाव के सन्मुख होना और Krambadha Paryay का श्रद्धान होना, ये दोनों अलग-अलग, दोनों एक ही बात है। एक बात और बताऊं, Krambadha Paryay के श्रद्धान के बिना आत्मानुभूति हो ही नहीं सकती, सम्यक दर्शन हो ही नहीं सकता। कार्तिक अनुप्रेक्षा में भी कहा था कि नहीं कहा था कि जो इसका श्रद्धान करता है वो सद्दिट्ठी और जो इसका श्रद्धान नहीं करता वो कुदिट्ठी। ये कार्तिकेय स्वामी ने भी कहा था ना, मैं तो नहीं कह रहा हूँ। तो जो इसका श्रद्धान करे वो सम्यक दृष्टि। आपको पता है Krambadha Paryay का फल सम्यक दर्शन है, क्योंकि Krambadha Paryay के श्रद्धान होने पर दृष्टि स्वभाव सन्मुख होती है, आत्मानुभूति होती है और आत्मानुभूति होने पर सम्यक दर्शन की उत्पत्ति होती है। देखो, बिना Krambadha Paryay के बिना दृष्टि स्वभाव सन्मुख नहीं हो सकती। ऐसा पता है क्यों कह रहा हूं मैं? ऐसा इसलिए कह रहा हूं, देखो, जब अपन शुद्धोपयोग रूप अवस्था को प्राप्त होते हैं, आत्मा का ध्यान करते हैं, उस समय हमारी दृष्टि का, हमारे मन का, मैं जो भी कहूँ, मन का, हमारी दृष्टि का निर्भर होना बहुत जरूरी है। निर्भर होने का मतलब समझते हो? निर्भर का मतलब है फ्री माइंड। आप आत्म स्वभाव की ओर सन्मुख होने का प्रयास करते हो और अपने दिमाग में बहुत सारा कूड़ा भरे पड़े हो। कूड़ा, कूड़ा का मतलब समझ में आ रहा है? कूड़ा काय का कूड़ा है? वो कूड़ा है कर्तापन का। हम, हमारी दृष्टि स्वभाव सन्मुख क्यों रही नहीं, क्यों नहीं हो रही है, अपनी, अपनी ओर क्यों नहीं हो रही है? अगर हम अपनी दिमाग में बहुत सारी कर्तापन के कूड़ा को रखकर अगर दृष्टि को स्वभाव सन्मुख करना चाहेंगे तो नहीं कर सकते हैं। तो इसमें Krambadha Paryay का क्या रोल है? Krambadha Paryay का ये रोल है कि जब हम दृष्टि को स्वभाव सन्मुख करना चाहते हैं तो Krambadha Paryay ने हमसे क्या कहा कि पर अकर्तृत्व, कि तुम क्या नहीं हो, क्या नहीं हो, तुम पर के कर्ता नहीं हो। तो इसका मतलब मेरे दिमाग में इतना सारी जो, अ, कूड़ा भरा पड़ा था दूसरों का करने का, वो निकल गया। अगर मुझे Krambadha Paryay का श्रद्धान हुआ तब, दिमागी तौर पर श्रद्धान होना और वास्तविक श्रद्धान होना दोनों में अंतर है, ठीक है। तो ये तो पर कर, कर निकल गया। फिर मेरे से क्या क्या कहा, मैं स्वकर्तृत्व हूं, मैं अपनी पर्यायों का करता हूं। अब देखो सुनो, बहुत प्रैक्टिकल लेवल पे मैं बात कर रहा हूं, बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल लेवल पे। अब मैं स्वभाव सन्मुख हो रहा हूं तो मेरा पर का तो क्या हो गया, अकर्तृत्व, मैं पर का करता नहीं हूं। अब मैं जब स्वभाव सन्मुख हुआ तो मुझसे क्या कहा गया, स्वकर्तृत्व। अगला पॉइंट हमारा स्वकर्तृत्व का था ना कि मैं किसका करता हूं, अपनी पर्यायों का करता हूं, सही बात है ना। लेकिन अभी मेरी पर्याय में क्या उत्पन्न हो रहा है, अभी मुझे सम्यक दर्शन नहीं हुआ, अभी मेरी पर्याय में क्या है, मेरी पर्याय में राग है, मेरी पर्याय में कषाय है, मेरी पर्याय में पाप है, शुभ परिणाम है, पुण्य है, ये सब विभाव भाव है, आत्मा के स्वभाव नहीं है। तो मेरी पर्याय में तो ये हो रहा है। बोलो, अब मैं अगर अपनी पर्याय पर ही दृष्टि करूं तो दृष्टि स्वभाव सन्मुख होगी?
अगर मैं यही देखता रहूं, लोगों को, अब बहुत प्रैक्टिकल बात बोल रहा हूं मैं, लोगों को सामायिक इसीलिए नहीं होती। लोग कहते हैं कि साहब क्या बताऊं, जब मैं सामायिक की ओर जाता हूं तो मुझे ऐसा लगता है मैं ही सबसे बड़ा पापी हूं, मैं ही सबसे बड़ा मोही हूं, क्या करूं, सामायिक के भाव ऐसे भाव हो जाते हैं, मैं तो बहुत ही मिथ्या दृष्टि हूं, मैं तो अभव्य हूं, मैं तो ऐसा हूं, ऐसा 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 ऐसा। देखो, पहली बात तो हमारे से पर का कर्तृत्व छुड़ाया, फिर जब मेरी ही पर्याय में इतना सारा राग है, इतना सारा कर्म है, इतना सारा मैल भरा पड़ा है, तो इसकी ओर दृष्टि, देखो जब तक हम मैल पर दृष्टि रखेंगे तब तक हमारी दृष्टि स्वभाव के सन्मुख नहीं होगी। ये बात आपको समझ में आ रही है? क्योंकि देखो एक बात समझिए, हमारा ज्ञानोपयोग है वो एक जगह एक ही जगह एक, एक ही विषय बनाएगा। अगर हम चाहें तो अपनी ज्ञान की पर्याय में मैल को कि हाय राग, हाय मिथ्यात्व, हाय कषाय, हाय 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 कर लो, या तो हम दृष्टि को स्वभाव सन्मुख कर लें। दृष्टि स्वभाव सन्मुख तभी हो सकती है जब वो निर्भर होगी। तो पर के कर्तृत्व से निर्भर किया, फिर स्व की भी जो गंदगी थी ना, कषाएं थी, उसमें उसका भी ये कहा। अब जिनवाणी की जो अगली विवक्षा मैं आपको बता रहा हूँ कि द्रव्य तो अपनी पर्याय का भी करता नहीं है, छोड़ तू उस पर्याय को, क्या कितना दृष्टि कर रहा है तू, मिथ्यात्व की ओर दृष्टि कर रहा है, जरा एक बार स्वभाव की ओर झांक के तो देख, माला माल हो जाएगा। ये समझ में आ रहा है ये जो प्रैक्टिकल लेवल की मैंने बात कही। अब देखो इसको पढ़ो इस एंगल से। आत्मा का ज्ञायक स्वभाव है ऐसी जिसकी दृष्टि हुई है अथवा Krambadha Paryay का निर्णय हुआ है, वही जीव मिथ्यात्वादी भाव रूप से परिणमित होता ही नहीं। लोगों को पता है क्या लगता है, साहब आप ये कहते हो कि क्रमबद्ध है, सब नक्की है, तो लोग मिथ्यात्व करते रहेंगे, कषाय करते रहेंगे, और क्या जवाब देंगे कि नक्की है, मिथ्यात्व हो रहा है तो क्या हो रहा है साहब, नक्की है। यहाँ गुरुदेव श्री ये कह रहे हैं कि जिसको Krambadha Paryay का निर्णय होता है उसको मिथ्यात्व होता ही नहीं, तुम कैसी बातें कह रहे हो। और जिसको मिथ्यात्व हो रहा है और Krambadha Paryay की बातें कर रहा हो तो समझो उसको Krambadha Paryay का श्रद्धा नहीं हुआ, उसे Krambadha Paryay समझ में नहीं आई। दो बातें हैं, Krambadha Paryay का समझ में आना ही दृष्टि का स्वभाव सन्मुख है, और दृष्टि स्वभाव सन्मुख होती है तो मिथ्यात्व नहीं हो सकता। ये आपको भी समझना पड़ेगा। देखो पहले Krambadha Paryay का श्रद्धान, Krambadha Paryay के श्रद्धान से क्या होता है, दृष्टि स्वभाव सन्मुख होती है, और जब दृष्टि स्वभाव सन्मुख होती है तब मिथ्यात्व नहीं। लोग पता है ऐसा भी प्रश्न करते हैं, साहब Krambadha Paryay है तो Krambadha Paryay मानेंगे तो कोई भी ऐसा स्वच्छंद हो जाएगा और उसके अनंत भव बढ़ते चले जाएंगे। कोई ये कहता जाएगा कि ठीक है हमारे अनंत भव में जितने होने होंगे उतने हो जाएंगे। तो गुरुदेव श्री इसका जवाब दिया करते थे कि Krambadha Paryay के श्रद्धान करने वाले के अनंत भव होते ही नहीं। तो आप कैसे नहीं होते, ये तो आपके घर की खेती है, आपने बोल दिया। अरे सीधी साजी प्रैक्टिकल सी बात है, जो Krambadha Paryay का श्रद्धान करेगा उसकी दृष्टि स्वभाव सन्मुख होगी, दृष्टि स्वभाव सन्मुख होगी तो सम्यक दर्शन की उत्पत्ति होगी, और सम्यक दर्शन की उत्पत्ति होगी तो वो जीव अनंत काल तक संसार में नहीं रुल सकता। तो यही बात है, वह जीव मिथ्यात्वादी भाव रूप से परिणमित होता ही नहीं है। ये पैराग्राफ कंप्लीट कर देते हैं अपन। इसलिए मिथ्यात्वादी भावों का तो वो अकर्ता ही है, तथा जो अल्प राग आदि विकार होता है उसमें भी वह एकत्व रूप से परिणमित नहीं होता, उस अपेक्षा से वह राग आदि का भी अकर्ता है, किंतु अपने सम्यक दर्शन ज्ञान आदि निर्मल क्रमबद्ध परिणामों का तो वह करता है। क्रमबद्ध परिणाम का ऐसा अर्थ नहीं है कि आत्मा स्वयं कर्ता बिना हुए ही वह परिणाम हो जाता है। ज्ञानी अपने निर्मल ज्ञान भाव का करता हुआ स्वयं उसका कर्ता होता है और अज्ञानी अपने अज्ञान भाव का करता हुआ उसका कर्ता होता है। इस प्रकार प्रत्येक द्रव्य स्वयं ही अपने क्रमबद्ध परिणामों का करता है। तो यहाँ पर इस प्रकार से ये प्रकरण में हमने ये समझा कि सभी जो द्रव्य हैं वे अपनी अपनी पर्यायों के करता हैं। शेष अभी जो कर्तावाद का प्रकरण है वह आगे भी आएगा, उसको अपन कल देखेंगे।